हेलो सर, नमस्कार। इस वीडियो पर हम आपको बताएंगे टमाटर की उन्नत सफल खेती की A to Z संपूर्ण जानकारी। हम आपको गारंटी के साथ कह सकते हैं कि आपको इस वीडियो को देखने के बाद टमाटर की उन्नत खेती करने के लिए आपको अन्य वीडियो देखने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, क्योंकि इस वीडियो पर हम आपको खेत किस प्रकार तैयार किया जाता है यह बताएंगे, उन्नत किस्में, जलवायु, मौसम, स्प्रे का शेड्यूल, साथ ही कितने प्रकार के फंगस आते हैं, उनको हम समय रहते कैसे रोकथाम कर पाएंगे एवं समय समय पर सिंचाई और समय समय पर किस प्रकार टमाटर की बंधाई करनी चाहिए, महत्वपूर्ण आवश्यक महत्वपूर्ण तथ्य और tamatar ki fasal कब लगानी चाहिए, कितनी मात्रा पर हमको उपज उत्पादन देखने के लिए मिलता है, संपूर्ण जानकारी के लिए टमाटर की इस वीडियो को आपको अंत तक जरूर देखना होगा। स्वागत है दोस्तों आपका the advance agriculture YouTube channel में। मैं हूं आपका दोस्त Shiv Kumar. चलिए शुरू करते हैं। हम आपको जानकारी के लिए किसान भाइयों बता दें, यह वीडियो में हम विस्तार के साथ आपको समझाने वाले हैं एक एक रोगों के बारे में संपूर्ण जानकारी। यह तो आपको वीडियो देखने के बाद ही पता चलेगा कि इस वीडियो पर कितने विस्तार से समझाया गया है। किसान भाइयों चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले बात करते हैं उन्नत समय के बारे में। तो सर्दियों के लिए आप जुलाई अगस्त महीने पर टमाटर को लगा सकते हैं, क्योंकि हार्वेस्टिंग आपको अक्टूबर में मिल पाएगी। वहीं आप गर्मियों के लिए दिसंबर और जनवरी महीने पर आप लगा सकते हैं, तो आपको मार्च के महीने पर आसपास आपको हार्वेस्टिंग मिल पाएगी। तो आप सर्दियों पर और गर्मियों पर tamatar ki kheti कर सकते हैं। इसके अलावा किसान भाइयों बात करते हैं मिट्टी यानी सॉइल। तो टमाटर की खेती उपयुक्त जीवाश्म पदार्थ वाली मिट्टी पर, जिसका मृदा का पीएच मान 5.5 से 7 पीएच के आसपास मृदा का पीएच होना चाहिए। उत्तम जल निकास रहित खेतों पर आप टमाटर की खेती कर सकते हैं, जैसे काली दोमट, चिकनी दोमट, पीली मिट्टी, काली मिट्टी, लाल मिट्टी पर आप टमाटर की खेती सफलतापूर्वक कर सकते हैं। बात करते हैं नंबर थ्री तापमान यानी Temperature. टमाटर की फसल के लिए उपयुक्त और अनुकूल Temperature न्यूनतम Temperature 14-15 डिग्री सेल्सियस रहना चाहिए और अधिकतम Temperature 35-36 डिग्री सेल्सियस Temperature सही रहता है। अधिक ठंड में पाला लगने की पूरी संभावना रहती है और ज़्यादा तापमान यानी 40-45 जब डिग्री सेल्सियस Temperature होता है तो फल खराब होने लगते हैं। थोड़ा आप मौसम पर विशेष ध्यान रखकर ही टमाटर की खेती करना चाहिए। बात कर लेते हैं नेक्स्ट टॉपिक है खेत तैयार। तो प्लाऊ चलवाइए, मिट्टी को आप पलटवा दीजिए और कम से कम 2 से 3 हफ्ते तक धूप लगवाइए और उसके बाद रोटोवेटर से मिट्टी को भुरभुरी करा लीजिए।
इसके अलावा किसान भाइयों बात करते हैं Besal dose, यानी जब हम बेड तैयार करते हैं तो बेड के अंदर कौन सी खाद देनी चाहिए और कितनी मात्रा पर देनी चाहिए टमाटर की, यह जानकारी आपको मल्चिंग ड्रिप में की जाने वाली खेती के बारे में ही जानकारी दी जा रही है। जो शाखा वाला टमाटर होता है वही जानकारी आपको प्रोवाइड की जा रही है। तो बात करते हैं Besal dose. बेड के अंदर दी जाने वाली खाद को Besal dose कहते हैं। Besal dose पर आप दो बोरी D A P di ammonium phosphate 80 से 100 किलोग्राम और दो बोरी single super phosphate powder form वाली और साथ ही 30 से 40 किलोग्राम एम ओ पी 60% वाली म्यूरेट ऑफ पोटास और 5 किलोग्राम दानेदार कीटनाशक रीजेंट जी आर को ले लीजिए, दानेदार कीटनाशक को, और 3 से 4 ट्राली पकी हुई गोबर की खाद आपको इस्तेमाल करना है। उपयुक्त खादों को मिश्रण करके पहले आप गोबर की खाद और D A P, single super phosphate, M O P, Regent इन सभी को मिक्स करके आप हाफ बेड बनाकर बेड के ऊपर देवें और दोबारा मिट्टी को आप फिर से चढ़ा दीजिए। कुछ इस प्रकार बेड मेकर या फिर बेड राइजर्स हैं। बेड से बेड की दूरी 2.5 से 3 फीट इसलिए ज़रूरी है किसान भाइयों, क्योंकि जब हमारी फसल लगभग 3 महीने के आसपास की होती है तो हमारी फसल टमाटर की हाइट साढ़े चार पाँच फीट की हो जाती है, तो आने जाने में आसानी हो तो उसके लिए सबसे बेस्ट है कि आप 2.5 से 3 फीट बेड से बेड की दूरी रखिए। बात करते हैं अगले और नेक्स्ट टॉपिक के बारे में, Mulching paper holes. जिगजैग पौध रोपाई के लिए जिगजैग 2 इंच होल्स करें। होल्स करते समय ड्रिप का रखें विशेष ध्यान। होल्स करते समय ड्रिप लाइंस को थोड़ा सा साइड कर लीजिए और फिर आप मल्चिंग पेपर पर टमाटर के लिए 2 इंची होल्स कर दीजिए। बात करते हैं अगले और नेक्स्ट टॉपिक के बारे में, नर्सरी तैयार, यानी पौधे किस प्रकार तैयार किए जाते हैं। हमारे किसान भाइयों के द्वारा भी कमेंट्स आते रहते हैं कि स्वस्थ टमाटर की नर्सरी हम किस प्रकार तैयार करें, तो यह वीडियो काफ़ी आपके लिए महत्वपूर्ण है। इस वीडियो को आप लाइक करें या ना करें, इस वीडियो को आप अंत तक इसलिए देखें क्योंकि यह जानकारी आपको आने वाले समय पर काफ़ी इंपॉर्टेंट साबित हो सकती है, काफ़ी महत्वपूर्ण यह जानकारी आपके लिए सिद्ध हो सकती है। तो स्वस्थ नर्सरी आप किस प्रकार तैयार कर सकते हैं यह ध्यान से सुनिए। 22 से 25 दिनों पर आप टमाटर की स्वस्थ नर्सरी किस प्रकार तैयार कर सकते हैं। नर्सरी आप प्रो ट्रे पर भी तैयार कर सकते हैं, डिस्पोजल से भी कर सकते हैं, अथवा सामान्य तरीके से भी आप बेड बनाकर या फिर आप बिल्कुल सिंपल तरीके से बेड बनाकर भी टमाटर की नर्सरी तैयार कर सकते हैं। तो आइए सबसे पहले जानते हैं कि प्रो ट्रे पर आप नर्सरी किस प्रकार तैयार कर सकते हैं। कोकोपिट खाद में एक एक बीजों की बुआई करें और आसानी से फर्टिलाइजर शॉप पर नारियल की जो खाद है, जिसे हम कोकोपिट खाद बोलते हैं, आप कोकोपिट खाद ले आइए और एक एक बीजों की बुआई करके कुछ इस प्रकार आप स्वस्थ नर्सरी तैयार कर सकते हैं।
जिग जैग पौध रोपाई के लिए आपको लगभग 15,000 से 16,000 पौधों की ज़रूरत पड़ेगी प्रति एकड़ की दर से, और जानकारी आपको प्रति एकड़ की दर से ही दी जा रही है, तो आपको एक एकड़ में 15,000 से 16,000 पौधे की ज़रूरत पड़ने वाली है। किसान भाइयों, नर्सरी तैयार करते समय आने वाली कठिनाइयाँ, परेशानियाँ, दिक्कत, फंगस, कीट, कई प्रकार की समस्या हो सकती हैं। तो जड़ें सबसे पहले समझते हैं कि जड़ें ठीक तरीके से बने, तो उसके लिए आप एक एकड़ पर जब नर्सरी तैयार कर रहे हैं तो कोकोपिट खाद के साथ एक किलोग्राम ह्यूमिक एसिड को मिक्स करके बुआई करें। फंगस लग रही है नर्सरी पर 10-12 दिन की है, तो आपको एक काम करना है कि एक लीटर पानी में दो ग्राम यूपीएल कंपनी की साफ कार्बेंडाजिम और मैंकोजेब युक्त जो फंगिसाइड आती है, इनको मिक्स करके स्प्रे कर सकते हैं। और यदि कीट दिख रहे हैं तो एक लीटर पानी में एक एम एल रोगोर यानी डाईमेथोएट थर्टी परसेंट को स्प्रे आप कर सकते हैं। जब भी कीटों का प्रकोप या फंगस का प्रकोप है दस बारह दिन पंद्रह दिन पर, तो आप स्प्रे कर सकते हैं। आपको हमने डोज बता दिया। कुछ इस प्रकार प्रो ट्रे पर आप नर्सरी तैयार करेंगे तो आप आसानी से बाईस से छब्बीस दिनों पर आप टमाटर की नर्सरी तैयार कर सकते हैं। और कुछ इस प्रकार भी आप टमाटर की नर्सरी तैयार कर सकते हैं जो आप इस वीडियो पर देख रहे हैं। सिंपल तरीके से मिट्टी पर बेड बनाइए और बुआई करके गोबर की खाद से भी आप सिंपल तरीके से भी आप नर्सरी तैयार कर सकते हैं। तो ज़्यादा बेहतर है कि आप प्रो ट्रे पर भी तैयार कर सकते हैं, और यदि आपके पास लागत लगाने के लिए ज़्यादा पैसा नहीं है तो आप सिंपल तरीके से भी टमाटर की नर्सरी तैयार कर सकते हैं। इसमें कोई दोहराव की बात नहीं है। किसान दोस्तों, बात करते हैं अगले और नेक्स्ट टॉपिक के बारे में, पौधे से पौधे की दूरी। जैग जैग पौध रोपाई यानी डबल लाइन पर आप पौध रोपाई कर रहे हैं तो डेढ़ से दो फीट पौधे से पौधे की आप दूरी रखें। लेकिन पौध रोपाई करते समय ड्रिप सिंचाई से पानी छोड़ें, मतलब यानी जब भी आप पौध रोपाई कर रहे हैं तो आप एक से दो घंटे पहले ड्रिप चला लीजिए, फिर उसके बाद आप प्लांटेशन करना चाहिए। इसके अलावा बात करते हैं प्रति एकड़ बीज की आवश्यकता। एक एकड़ में 80 ग्राम से लेकर 100 ग्राम प्रति एकड़ की दर से बीज यानी सीड्स की आवश्यकता पड़ती है। बात करते हैं उन्नत किस्में, तो हम अपने एमपी यानी मध्य प्रदेश के हिसाब से बता रहे हैं। सेमिनीज कंपनी का अभिलाष, सिजेंटा कंपनी की साहो टी ओ बत्तीस इक्यावन और यू एस का पंद्रह जीरो एक और अर्का रक्षक, यह हम अपने एरिया के हिसाब से बता रहे हैं। इसके अलावा हम लोग के एरिया में यह वैरायटी काफ़ी उपयुक्त है, काफ़ी अच्छा उपज उत्पादन मिलता है। इसके अलावा आप मिट्टी, जलवायु, मौसम, Temperature, मिट्टी के अनुसार ही आपके एरिया के हिसाब से Suitable variety का ही किसान भाइयों आपको चयन करना चाहिए। यदि आप कंफ्यूज हैं कि हमको कौन सी वैरायटी लगाना चाहिए तो हम आपको एक रिक्वेस्ट करना चाहते हैं कि आप नज़दीकी कृषि विभाग में जाइए और वैरायटी को लेके इस विषय पर आप उनसे वार्तालाप कर सकते हैं कि हमारे एरिया में यह यह मिट्टी है, यह Temperature रहता है। तो कृषि विभाग वाले आपको आसानी से बता सकते हैं कि आपके एरिया में कौन सी वैरायटी Suitable हो सकती है। तो किसान भाइयों, वैरायटी को लेके हम आपको बिल्कुल भी रिकमेंडेड नहीं करेंगे कि आप इस वैरायटी को चयन कर लीजिए, उस वैरायटी को चयन कर लीजिए, जो आपके एरिया में बढ़िया हो आप उसी का चयन करें। बात करते हैं अगले और नेक्स्ट टॉपिक के बारे में, ड्रिप मल्चिंग, ड्रिप सिंचाई। सब्जियों के लिए 16 एम एम आराम से सिंचाई करने के लिए आप 16 M M drip in line system बेहतर रहता है। और मल्चिंग पेपर 25 माइक्रोन का आप टमाटर की खेती कर रहे हैं, शिमला मिर्च की खेती कर रहे हैं, बैगन की खेती कर रहे हैं या फिर तरबूज की खेती आप कर रहे हैं तो आप 25 माइक्रोन का मल्चिंग पेपर लगा सकते हैं। वैसे आप तरबूज की फसल पर 20 माइक्रोन का मल्चिंग पेपर भी लगा सकते हैं, लेकिन हम बात कर रहे हैं टमाटर के बारे में, तो टमाटर की फसल पर आप 25 माइक्रोन का मल्चिंग पेपर ठीक रहता है। यह मल्चिंग पेपर की मोटाई की हम बात कर रहे हैं 25 माइक्रोन का। ड्रिप लाइन से सिंचाई, खाद देने में आसानी होती है। मल्चिंग पेपर से कम से कम पानी की ज़रूरत होती है और इसके अलावा खरपतवार नहीं उगते हैं और वेंचुरी के माध्यम से हम खाद, वाटर सेल्यूबल फर्टिलाइजर्स देते हैं। यह बताने की ज़रूरत नहीं है, लेकिन जो युवा किसान हैं उनको यह जानकारी बहुत ही महत्वपूर्ण सिद्ध हो सकती है। बात करते हैं अगले टॉपिक के बारे में, प्लांट ड्रिंचिंग। अब वीडियो शुरू होती है और कृपया ध्यान से सुनिए, समझिए। प्लांट ड्रेंचिंग, पौध रोपाई के बाद पहला काम आपको क्या करना है, पौधे ठीक तरीके से जड़ें पकड़ें, ठीक तरीके से ग्रोथ हो, बढ़वार हो, फंगस ना आए, तो एक प्रकार की घुट्टी पिलाने को ही हम ड्रेंचिंग बोलते हैं अपने शब्दों पर। फर्स्ट ड्रेंचिंग यानी पौध रोपाई के बाद पहला काम आपको कौन सा करना है, कृपया ध्यान से सुनिए। फर्स्ट ड्रेंचिंग, पौध रोपाई से पहले या दूसरे दिन आपको क्या करना है, 500 लीटर पानी लेना है और 500 एम एल ह्यूमिक एसिड, उसी के साथ रेडोमेल गोल्ड फंगिसाइड जिसमें मैंकोजेब और कार्बेंडाजिम का जो कॉम्बिनेशन है 100 ग्राम फंगिसाइड को लेना है और 500 ग्राम से लेके 1 किलोग्राम एन पी के घुलनशील खाद उन्नीस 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 घुलनशील खाद को, इन सभी को मिक्स करके आपको प्रति पौधे 50 से लेके 100 एम एल के अनुसार किसी डिब्बे पर या फिर किसी ग्लास पर या फिर आप पंप का जो नोजल खोलकर भी आप 50 से लेके 100 एम एल के हिसाब से जड़ों के पास आप पिला दीजिए। यह घुट्टी का काम करेगी। इससे ये फ़ायदा हो जाएगा कि ठीक तरीके से ग्रोथ होगी, स्वस्थ ग्रोथ होगी, पौधे मरेंगे नहीं यानी डंपिंग ऑफ नहीं होंगे और आपकी ठीक तरीके से ग्रोथ होगी, यानी ठीक तरीके से आपने प्लांटेशन की, जल्दी जड़ें पकड़ लेंगी मिट्टी को। कुल मिला के बात ये है। इसके अलावा सेकेंड ड्रेंचिंग, तो आप टमाटर की फसल जब 3 से 4 दिन की होती है तो आप फर्स्ट ड्रेंचिंग को ही दोहरा सकते हैं। स्वस्थ ग्रोथ, जड़ें मजबूत, फंगस मुक्त फसल के लिए टमाटर की फसल पर आपको 1 से 2 ड्रेंचिंग, 2 ड्रेंचिंग तो आपको करनी ही चाहिए यदि आप मल्चिंग ड्रिप पर खेती कर रहे हैं तो।
इसके अलावा बात करते हैं किसान भाइयों सिंचाई, तो रोज़ाना आवश्यकता अनुसार ही सिंचाई करना चाहिए। हम रोज़ाना लगभग एक से डेढ़ घंटे के आसपास टमाटर की फसल पर सिंचाई करते हैं 16 एम एम ड्रिप लाइन से। आइए जानते हैं अगले और नेक्स्ट टॉपिक के बारे में, टमाटर की बंधाई। यह अपने आप में काफ़ी महत्वपूर्ण और अनिवार्य टॉपिक है और इसकी जानकारी किसान भाइयों को होना ज़रूरी है। तो जो शाखा वाला टमाटर होता है जिसकी हाइट साढ़े चार पाँच फीट होती है, तो उसको ऊपर किस प्रकार बंधाई की जाती है, किस प्रकार बांसों की टुकड़े, इस सभी की जानकारी विस्तार से समझते हैं। तो जो शाखा वाला टमाटर होता है उसकी बंधाई करना बहुत ही ज़रूरी होता है। तो सबसे पहले बात करते हैं आवश्यक सामग्री, यानी टमाटर बंधाई के लिए देखिए 1400 से 1500 टुकड़े के आसपास मजबूत बांस के टुकड़ों की ज़रूरत पड़ेगी जो मजबूत होना चाहिए। इसके अलावा प्लास्टिक की रस्सी की ज़रूरत पड़ेगी और बंधाई के लिए सुतली की आवश्यकता पड़ेगी। टमाटर की फसल पर तकरीबन 5 से 7 बंधाई की जानी चाहिए। तो सबसे पहले आपको क्या करना है कि 15-15 फीट के अंतराल पर एक लाइन पर, यानी एक बेड पर आपको डबल बांस लगाना है। 15-15 फीट की आपको दूरी रखना है। 15-15 फीट की दूरी पर आपको डबल लाइन पर बांस को गड़ा देना है। और टमाटर की पहली बंधाई आपको जब आपकी फसल लगभग 15 से 20 दिन 25 दिन की होती है, हम तो कहते हैं जब आपकी फसल 20 दिन के आसपास की होती है, तो टमाटर की फसल पर पहली बंधाई आपको करनी चाहिए। सबसे पहले बांस लगाइए कुछ इस प्रकार और रस्सी खींचिए बेड से लगभग 2.5 फीट ऊपर, जिग जैग बंधाई करें। रस्सी सुतली जो आपका पौधा होता है, जब आपकी फसल लगभग 15 से 20 दिन की होती है तो आपको पौधे पर सुतली से लपेटते हुए बांधना है सॉफ्ट हैंड से, और रस्सी पर आपको बांध देना है। जिग जैग आपको बंधाई करना है और इसी प्रकार 30 से 35 दिनों पर दूसरी बंधाई करनी है। और टमाटर की फसल जैसे जैसे बढ़वार होती जाती है उसी प्रकार टमाटर की निरंतर बंधाई करते रहना चाहिए सुतली से। इसके अलावा सुतली को इस प्रकार आप बंडल लेके आइए और लगभग 2 से ढाई फीट, ढाई ढाई फीट लंबाई रहत आप सुतली काट लीजिए और आवश्यकता अनुसार बंधाई करते रहना चाहिए। टमाटर की बंधाई करते समय सॉफ्ट हैंड से ही बंधाई करनी चाहिए और टमाटर के पौधे में वजन बढ़ता जाएगा उसी प्रकार आप बंधाई भी करते जाइए। तो हम बार-बार कह रहे हैं कि टमाटर की फसल गिरे ना, उसके लिए आप मजबूत बांसों को ही लगाना चाहिए। जो आप इस वीडियो पर देख रहे हैं इतने मजबूत बांस होने चाहिए और ठीक तरीके से आपको बंधाई करते रहना चाहिए हर 15 या फिर 20-20 दिनों के अंतराल पर। आवश्यकता अनुसार जैसे हाइट होती जाती है उसी प्रकार को हमको 3 लेयर रस्सी खींचकर उन्हीं 3 लेयर के अंदर बंधाई करनी चाहिए। लगभग टमाटर की हाइट साढ़े चार पाँच फीट के आसपास जाती है। तो इस प्रकार यदि आप किसान भाइयों बंधाई करेंगे तो आपको काफ़ी फ़ायदा होगा। तो ध्यान रखना है tamatar ki fasal पर बांसों का पहले ही मैनेजमेंट कर लीजिए। अब ऐसा नहीं है कि आपकी tamatar ki fasal बंधाई के लिए तैयार है, आप मार्केट जाते हैं या फिर आप आसपास पता लगाने जाते हैं, तो कृपया ध्यान रखें टमाटर में बंधाई के लिए बांस की सबसे ज़्यादा ज़रूरत पड़ती है और बांस का आप प्रबंध पहले ही कर लीजिए प्लांटेशन करते समय। तो ध्यान रखना है, थोड़ा सा देख रेख की भी काफ़ी ज़्यादा ज़रूरत पड़ती है, बंधाई पर रखें स्पेशल ध्यान। किसान भाइयों, अब शुरू होता है सबसे महत्वपूर्ण टॉपिक स्प्रे शेड्यूल, यानी पत्तों पर कितने प्रकार के रोग आते हैं, टमाटर पर कितने प्रकार के रोग आते हैं, उन्हें हम कैसे स्प्रे के माध्यम से कैसे रोकथाम कर सकते हैं। So this video only education purpose, इस वीडियो पर हम अपना अनुभव शेयर कर रहे हैं। तो सबसे पहले जान लेते हैं कीटों के नाम, यानी tamatar ki fasal पर कौन-कौन से कीट लगते हैं। तो लीफ माइनर, सफ़ेद मक्खी, थ्रिप्स, एफिड, जैसिड, बग, फल भेदक, तंबाकू इल्ली, पत्तों और फल को खाने वाली इल्ली, सकिंग पेस्ट और इंसेक्ट, इनको कंट्रोल हम किस प्रकार कर सकते हैं, अन्य कीट भी यदि आते हैं तो उनकी रोकथाम किस प्रकार करना चाहिए। कृपया ध्यान से सुनिए, हम आपको एक एक रोग डिजीज के बारे में विस्तार से समझाने वाले हैं, तो बने रहिए इस वीडियो पर। सबसे पहले बात करते हैं लीफ माइनर, जो आप इस फोटो पर देख रहे हैं। इसके लिए आप एमामेक्टिन बेंजोइट 5% एस जी को 80 ग्राम प्रति एकड़ की दर से स्प्रे आप कर सकते हैं। इसके अलावा यदि सफ़ेद मक्खी का प्रकोप है तो इमिडाक्लोप्रिड जो कॉन्फिडोर आता है 150 एम एल प्रति एकड़ की दर से स्प्रे कर सकते हैं, या फिर सफ़ेद मक्खी के लिए आप एसिटामिप्रिड 20% को भी 80 ग्राम प्रति एकड़ की दर से स्प्रे कर सकते हैं सफ़ेद मक्खी के लिए। थ्रिप्स, एफिड, जैसिड के लिए इमिडाक्लोप्रिड और फिप्रोनिल 40%, इमिडाक्लोप्रिड 40%, इन दोनों को 80 ग्राम प्रति एकड़ की दर से भी आप स्प्रे कर सकते हैं सकिंग पेस्ट के लिए। इसके अलावा तंबाकू इल्ली, फल को खाने वाली इल्ली के लिए आप संयंत्र नीलीप्रोल दस दशमलव छब्बीस परसेंट एक सौ अस्सी एम एल स्प्रे कर सकते हैं, या फिर एम्पलीगो अदामा इंडिया कंपनी की फ्लेथोरा, या फिर क्रिस्टल का प्रोक्लेम जिसमें एमामेक्टिन बेंजोइट है, इनका स्प्रे आप कर सकते हैं। मकड़ी के लिए आप मकड़ी नाशक के लिए, जैसे मकड़ी का प्रकोप देखने के लिए मिलता है तो स्पायरोमेसीफेन दो सौ चालीस एस सी अस्सी एम एल जैसे ओबेरॉन आती है, इनका स्प्रे आप कर सकते हैं। वहीं कीटों की रोकथाम करने के लिए जैसे थाइमोथॉक्सोम 25% रोग और डाईमेथोएट 30% ई सी, डेलीगेट जिसमें स्पाइनोटोरम ग्यारह दशमलव सात परसेंट है, ट्रेसर एम्प्लीगो जिसमें क्लोरेंटर नीलीप्रोल और लैम्डा साइलोथ्रिन का कॉम्बिनेशन है, मोमेंटो एनर्जी अलीका बायर कंपनी की सोलोमन जैसी बेहतर कीटनाशक का आप स्प्रे करके बेहतरीन रिजल्ट ले सकते हैं, जैसे emamectin benzoate, Momento energy, Delegate, रोगोर, नूबान, कॉन्फिडोर सुपर, ओबेरॉन, ऐसे कीटनाशक का स्प्रे करके आप आवश्यकता अनुसार स्प्रे करके काफ़ी अच्छे तरीके से कीटों की रोकथाम कर सकते हैं। tamatar ki fasal पर फंगस जनित बीमारियां और बैक्टीरियल जनित बीमारी भी आती हैं, जैसे late blight, early blight, septoria leaf spots. इसके अलावा बैक्टीरियल जनित बीमारियां भी आती हैं, जैसे bacterial spots, bacterial stem and fruit rot और भी बैक्टीरिया विल्ट की समस्या देखने के लिए मिलती है, एंथ्रेक्नोज, फ्यूजेरियम विल्ट। इसके अलावा और भी फंगस देखने के लिए मिलती हैं जो सबसे ज़्यादा late blight, early blight, powdery mildew और नेमेटोड जैसी समस्या भी आती है। टमाटर में फंगस, लेट ब्लाइट और अर्ली ब्लाइट, हमेशा फंगस नियंत्रण करने के लिए आप प्रिवेंटिव स्प्रे रखिए, काफ़ी आपको बेहतरीन उच्चतम परिणाम देखने के लिए मिलते हैं। अब आइए जानते हैं, हम आपको एक एक रोग के बारे में, एक एक फंगस के बारे में समझाते हैं, तो कृपया ध्यान से सुनिए। tamatar ki fasal पर अर्ली ब्लाइट, जिसे हम हिंदी पर अंगेती झुलसा के नाम से जानते हैं, तो अर्ली ब्लाइट के लिए कई दवाई आती हैं, उन्हीं में से जो बेस्ट बेस्ट हैं कॉपर ऑक्सीक्लोराइड 50% यानी ब्लू कॉपर को स्प्रे कर सकते हैं, mancozeb plus carbendazim fungicide UPL company की साफ फंगिसाइड को स्प्रे कर सकते हैं। प्रोपिनेब भी प्रिवेंटिव स्प्रे में काफ़ी अच्छा है, जो एंट्राकॉल आता है, प्रोपिनेब 70% डब्ल्यू पी। इंडोफिल का मॉक्सीमेट, इसके अलावा इंडोफिल का जीनेब पचहत्तर डब्ल्यू पी, जेड अठहत्तर, कॉपर सल्फेट। इसके अलावा जो सिजेंटा कंपनी की आमी स्टार टॉप, एजॉक्सी स्ट्रोबेन, डूपोंट का इक्वेशन प्रो और कीटाजन, यह अर्ली ब्लाइट पर काफ़ी अच्छा रिजल्ट देते हैं। किसी भी एक को आप चयन कर सकते हैं। किसान भाइयों, इसके अलावा बात करते हैं लेट ब्लाइट यानी पछेती झुलसा। यह सबसे खतरनाक होता है और आपकी पूरी की पूरी फसल को यह नष्ट करने के लिए काफ़ी है। समय रहते हम इसे कैसे रोकथाम कर सकते हैं, आइए जानते हैं। पछेती झुलसा को आप मैंकोजेब भी स्प्रे कर सकते हैं, कॉपर सल्फेट, अमिस्टार टॉप, मॉक्सीमेट, इसके अलावा बायर कंपनी की नेटिवो, एक्रोबेट, डूपोंट का इक्वेशन प्रो, इंडोफिल का अवतार, बायर कंपनी की इन्फिनिटो, किसी भी फंगिसाइड को आप लेकर स्प्रे कर दीजिए। प्रिवेंटिव स्प्रे लेट ब्लाइट पर काफ़ी अच्छा रिजल्ट मिलेगा। किसान भाइयों, बात करते हैं अगले फंगस के बारे में, बैक्टीरियल विल्ट, जिसे हम हिंदी पर बोलते हैं पत्ते का ढल जाना। इसके लिए आपको कॉपर ऑक्सीक्लोराइड फंगिसाइड का स्प्रे कर सकते हैं या, या फिर आप स्ट्रेप्टोसाइक्लिन सल्फेट को भी आप स्प्रे कर सकते हैं, ड्रेंचिंग भी कर सकते हैं। और आप पौधों को जब पौध रोपाई कर रहे हैं तो जड़ों को भी आप उपचारित कर सकते हैं, स्प्रे भी कर सकते हैं कॉपर ऑक्सीक्लोराइड या फिर आप स्ट्रेप्टोसाइक्लिन का भी स्प्रे आप कर सकते हैं, काफ़ी अच्छा रिजल्ट मिलता है।
बैक्टीरियल विल्ट पर, यानी पत्ती का ढल जाना जिसे हम कहते हैं। बात करते हैं अगले डिजीज़ के बारे में, बैक्टीरियल स्पॉट्स। तो बैक्टीरियल स्पॉट्स को आप कॉपर ऑक्सीक्लोराइड से या फिर कॉपर सल्फेट से या फिर कोई भी अन्य एंटीबायोटिक से भी आप स्प्रे करके रोकथाम कर सकते हैं। इसके अलावा बात करते हैं पाउडरी मिल्ड्यूड। पाउडरी मिल्ड्यूड की रोकथाम करने के लिए tamatar ki fasal पर रोको फंगिसाइड यानी थायोफेनेट मिथाइल 70% को भी आप tamatar ki fasal पर स्प्रे करके पाउडरी मिल्ड्यू को काफ़ी हद तक, काफ़ी समय तक रोकथाम करके रख पाएंगे। इसके अलावा बात करते हैं अगले टॉपिक के बारे में, टोमेटो क्रैकिंग या फिर स्प्लिटिंग, यानी टमाटर में जो क्रैकिंग आ जाती है उसे कैसे हम रोकथाम कर सकते हैं, जो आप इस फुटेज पर देख रहे हैं। तो इसके लिए बोरॉन युक्त बी ट्वेंटी को आप स्प्रे कर सकते हैं या फिर कैल्शियम युक्त खाद को या फिर दवाइयों को आप इस्तेमाल करके काफ़ी अच्छे रिजल्ट और परिणाम मिल सकते हैं। और आप tamatar ki fasal पर हमेशा उपचार प्रिवेंटिव ही रखना चाहिए। tamatar ki fasal पर ग्रोथ, बढ़वार टॉनिक और प्लांट ग्रोथ रेगुलेटर की जानकारी। tamatar ki fasal पर जब ग्रोथ ना हो तो उसके लिए आप सागरिका को या फिर पोषक सुपर को या फिर बायोबीटा को किसी भी एक का स्प्रे कर सकते हैं। फल फूल कम आना या फिर ड्रॉप होना, तो उसके लिए फैंटाक प्लस जिसमें अमीनो एसिड और विटामिन्स का कॉम्बिनेशन है, या फिर टाटा की बहार को या फिर सीएफटोन टेन एल टॉनिक को, या फिर इसके अलावा बायर कंपनी की एम्बिशन टॉनिक जिसमें अमीनो एसिड, विटामिन्स, ट्रेस खनिज और अकार्बनिक लवण का एक कॉम्बिनेशन है, या फिर सिजेंटा कंपनी की ईसा बेवन टॉनिक, किसी भी एक को आप स्प्रे कर सकते हैं। इसके अलावा हाइट रेगुलेट करना, यानी ज़रूरत से जब ज़्यादा हाइट होती है तो उसके लिए आप क्या काम करना चाहिए जिसमें फूल फल की संख्या भी बढ़े, तो उसके लिए बायर कंपनी की प्लानोफिक्स को 40 से 50 एम एल प्रति एकड़ की दर से स्प्रे कर सकते हैं, या फिर घरडा का चमत्कार को भी आप 200 एम एल प्रति एकड़ की दर से स्प्रे कर सकते हैं। इनसे न केवल अनचाही वृद्धि को रोकेगी बल्कि फल फूल की संख्या में काफ़ी तेज़ी और वृद्धि आएगी। ज़्यादा बेहतर रिजल्ट देखे गए हैं बायर कंपनी की प्लानोफिक्स यानी अल्फा नेफ्थिल एसिटिक एसिड 5% को आप स्प्रे कर सकते हैं फल फूल की अवस्था में। किसान भाइयों, आइए जानते हैं स्प्रे का शेड्यूल। जो हम अपनी फसलों पर स्प्रे करते हैं वही जानकारी हम आपको देना चाहते हैं, लेकिन हम आपको रिकमेंडेड नहीं करते हैं। तो जानकारी आपको प्रति एकड़ की दर से उपलब्ध होगी। टीपी यानी ट्रांसप्लांट से ही हम बात करेंगे और आवश्यकता अनुसार ही रासायनिक खाद हो या फिर ऑर्गेनिक खाद हो, आवश्यकता अनुसार ही आपको फर्टिगेशन या फिर स्प्रे करना चाहिए। स्प्रे शेड्यूल में कीटनाशक, टॉनिक, फंजीसाइड का मिश्रण है जिसे हम आवश्यकता अनुसार tamatar ki fasal पर स्प्रे निर्भर करता है स्थिति पर, परिस्थिति पर और निर्भर करता है फसल पर। तो चलिए शुरू करते हैं और जानकारी प्रति एकड़ की दर से ही दी जा रही है। पौध रोपाई से जब हमारी tamatar ki fasal दसवें दिन की होती है, नूबान कीटनाशक जिसमें डाइक्लोरोबॉस 76% ई सी है 250 एम एल और रोगोर 200 एम एल जिसमें है डाईमेथॉइड 30%, इन दोनों को मिक्स करके प्रति एकड़ 150 लीटर पानी में मिक्स करके प्रयोग आप कर सकते हैं। पौध रोपाई से जब हमारी tamatar ki fasal सत्रहवें दिन की होती है तो प्रोफेनोफॉस 40% प्लस साइपरमेथ्रिन 4% ई सी यानी सिजेंटा कंपनी की पोलिट्रिन चवालीस ई सी को लेना है 250 एम एल और उसी के साथ बायोबीटा 150 एम एल प्रति एकड़ दोनों को मिक्स करके प्रति एकड़ की दर से 150 लीटर पानी में मिक्स करके स्प्रे आप कर सकते हैं। पौध रोपाई से 25वें दिन डाइमेथोएट 30% रोगोर कीटनाशक को 200 एम एल और आपको उसी के साथ इंडोफिल का जीनेब आता है 200 ग्राम, इन दोनों को मिक्स करके प्रति एकड़ 140 लीटर पानी में सिलिकॉन चिप को मिलाकर स्प्रे करना चाहिए। पौध रोपाई से जब tamatar ki fasal पैंतीसवें दिन की होती है तो बायर की एंट्राकॉल फंगिसाइड जिसमें प्रोपिनेब है सत्तर परसेंट तीन सौ ग्राम, उसी के साथ लांसर गोल्ड यूपीएल कंपनी का जिसमें एसीफेट और इमिडाक्लोप्रिड का कॉम्बिनेशन है 300 ग्राम, इन दोनों को मिक्स करके प्रति एकड़ की दर से स्प्रे आप करिए। जब tamatar ki fasal पौध रोपाई से बयालीसवें दिन की होती है तो हमको इंडोफिल की जीने पचहत्तर डब्ल्यू पी दो सौ पचास ग्राम, पोषक सुपर दो सौ एम एल और साथ ही बायर कंपनी की सोलेमोन इंसेक्टिसाइड जिसमें इमिडाक्लोप्रिड है और बीटा साइफ्लोथ्रीन है सौ एम एल, इन तीनों को मिक्स करके प्रति एकड़ की दर से स्प्रे आप कर सकते हैं। tamatar ki fasal पौध रोपाई से जब पचासवें दिन की होती है तो हमको एक टॉनिक लेना है फेंटाक प्लस टॉनिक पचास एम एल और उसी के साथ डाईमेथोएट थर्टी परसेंट ई सी दो सौ से तीन सौ एम एल, इन दोनों को मिक्स करके प्रति एकड़ की दर से स्प्रे आप कर सकते हैं। जब हमारी फसल पौध रोपाई से संतावनवें दिन की होती है तो एक प्लांट ग्रोथ प्रमोटर लेना है बायोवीटा लिक्विड को 150 एम एल, उसी के साथ एम्प्लीगो सिजेंटा कंपनी की जिसमें क्लोरएंट्रानीलप्रोल और लैम्डा साइलोथ्रिन का कॉम्बिनेशन है 80 एम एल और उसी के साथ यूपीएल कंपनी की साफ फंगिसाइड जिसमें कॉम्बिनेशन है कार्बेंडाजिम प्लस मैंकोजेब फंगिसाइड को लेना है 300 ग्राम प्रति एकड़ 140 लीटर पानी में मिक्स करके प्रति एकड़ की दर से स्प्रे आप कर सकते हैं। पौध रोपाई से जब हमारी फसल पैंसठवें दिन की होती है तो क्रिस्टल का प्रोक्लेम जिसमें एमामेक्टिन बेंजोइट फाइव परसेंट एस जी अस्सी ग्राम और उसी के साथ घरडा का पुलिस जो सकिंग पेस्ट पर काफ़ी अच्छा रिजल्ट देता है जिसमें इमिडाक्लोप्रिड और फिप्रोनिल का कॉम्बिनेशन है 80 ग्राम लेना है और कॉपर ऑक्सीक्लोराइड 300 ग्राम, इन तीनों को मिक्स करके प्रति एकड़ की दर से स्प्रे आप कर सकते हैं। tamatar ki fasal पौध रोपाई से ट्रांसप्लांट से जब बहत्तरवें दिन की होती है तो एफएमसी की वैनबिया इंसेक्टिसाइड जो कीटों की रोकथाम करने के लिए बहुत ही अच्छी इंसेक्टिसाइड है, जिसमें संयंत्र नीलीप्रोल दस दशमलव छब्बीस परसेंट है। इसको आपको लेना है एक सौ पचास एम एल और साथ ही इंडोफिल की मॉक्सीमेट तीन सौ ग्राम इनको लेकर और साथ ही बायर कंपनी की ओबेरॉन मकड़ी नाशक को अस्सी एम एल इन तीनों को मिक्स करके प्रति एकड़ की दर से स्प्रे आप कर सकते हैं। tamatar ki fasal ट्रांसप्लांट से अस्सी दिन की होती है तो बोरॉन बी ट्वेंटी को सौ ग्राम डाउ एग्रोसाइंस की डेलीगेट, जिसमें कॉम्बिनेशन है स्पाइनोटोरम ग्यारह दशमलव सात परसेंट जो कि एस सी फॉर्म में आती है एक सौ पचास एम एल और उसी के साथ एन ए ए यानी alpha naphthyl acetic acid plant growth regulator को बायर कंपनी की जो प्लानोफिक्स आती है उसको लेना है चालीस से पचास एम एल प्रति एकड़ की दर से एक सौ चालीस लीटर पानी में मिक्स करके प्रति एकड़ की दर से स्प्रे आप कर दीजिए। इसके अलावा पौध रोपाई से ट्रांसप्लांट से tamatar ki fasal जब नब्बे दिन की होती है तो बायर कंपनी की सोलेमन इंसेक्टिसाइड एक सौ बीस एम एल और फेंटाक प्लस टॉनिक जिसमें अमीनो एसिड और विटामिन का कॉम्बिनेशन है सौ एम एल और उसी के साथ डूपॉन्ट का इक्वेशन प्रो फंगिसाइड जो मुख्य रूप से ब्लाइट को रोकथाम करता है, जिसमें जिसमें फेमोक्साडोन और सामोक्सिनिल का कॉम्बिनेशन है दो सौ एम एल प्रति एकड़ की दर से दोनों को मिक्स करके स्प्रे आप कर सकते हैं। किसान भाइयों, जब हमारी tamatar ki fasal पौधरोपाई से हंड्रेड दिन की होती है, सौ दिन की होती है, तो बायर कंपनी की एनफिनिटो फंगिसाइड को लेना है तीन सौ पचास एम एल और साथ ही B A S F company की एक्रोबैट फंगिसाइड को दो सौ ग्राम, साथ ही सिंजेंटा कंपनी की एम्प्लिगो इंसेक्टिसाइड को 80 एम एल, इन तीनों को मिक्स करके प्रति एकड़ की दर से स्प्रे आप कर सकते हैं। जब tamatar ki fasal ट्रांसप्लांट से एक सौ दसवें दिन की होती है तो हमको B A S F company की कैब्रियो टॉप फंगिसाइड लेना है तीन सौ ग्राम और उसी के साथ अदामा इंडिया कंपनी की फ्लेथोरा तीन सौ पचास एम एल, इन दोनों को मिक्स करके प्रति एकड़ की दर से स्प्रे करें। पौध रोपाई से एक सौ पच्चीसवें दिन डाउ की डेलीगेट एक सौ पचास एम एल, बायर कंपनी की मेलोडी डुओ फंगिसाइड प्रति एकड़ एक सौ चालीस लीटर पानी में स्प्रे करें। tamatar ki fasal ट्रांसप्लांट से एक सौ चालीसवें दिन की होती है तो बायर कंपनी की ट्रेसर जिसमें स्पाइनोसेड आता है पचास एम एल और यू पी एल कंपनी की साफ फंजीसाइड इसको लेना है। इन दोनों को मिक्स करके प्रति एकड़ की दर से स्प्रे आपको कर देना है। यू पी एल कंपनी की साफ फंजीसाइड दो सौ से तीन सौ ग्राम ले सकते हैं। जब हमारी फसल टमाटर की पौध रोपाई से एक सौ पचपनवें दिन की होती है तो एमामेक्टिन बेंजोइट फाइव परसेंट एस जी अस्सी ग्राम और एक मकड़ी नाशक धानुका की ओमाइट्स दो सौ एम एल और उसी के साथ बायर कंपनी की एम्बिशन टॉनिक तीन सौ एम एल।
इन तीनों को मिक्स करके प्रति एकड़ की दर से स्प्रे आप कर सकते हैं। किसान भाइयों, जब हमारी फसल टमाटर की ट्रांसप्लांट से एक सौ पैंसठवें दिन की होती है तो एंट्राकॉल फंजीसाइड 300 ग्राम और उसी के साथ सिजेंटा कंपनी की बोलियम फ्लेक्सी 80 एम एल प्रति एकड़ की दर से स्प्रे आप कर सकते हैं। टमाटर की फसल पौधरोपाई से एक सौ पचहत्तरवें दिन की होती है। सिजेंटा कंपनी की ब्लू कॉपर यानी कॉपर ऑक्सीक्लोराइड 50% फंजीसाइड को लेना है 300 ग्राम और उसी के साथ स्ट्रेप्टोसाइक्लिन सल्फेट 12 ग्राम, टाटा की सम्मित इंसेक्टिसाइड 125 एम एल, इन तीनों को मिक्स करके प्रति एकड़ की दर से स्प्रे आप कर सकते हैं। टोमाटो की फसल पौधरोपाई ट्रांसप्लांट से एक सौ पचासीवें दिन की होती है, 185, तो हमको यूपीएल कंपनी की कोप्रोफिक्स 300 ग्राम, एम्प्लिगो 80 एम एल, इन दोनों को मिक्स करके प्रति एकड़ 140 लीटर पानी में सिलिकॉन चिप को मिलाकर स्प्रे आप कर सकते हैं। किसान भाइयों, बात करते हैं खाद का शेड्यूल यानी अधिक उपज उत्पादन, टमाटर की फसल पर वजन बढ़ाने के लिए, अधिक उपज के लिए, जड़ें मजबूत करने के लिए, फसल को ठीक तरीके से बनाने के लिए कब कौन सी खाद देनी चाहिए, इसकी जानकारी होना बहुत ही ज़रूरी है, बहुत ही आवश्यक और बहुत ही महत्वपूर्ण टॉपिक है। लेकिन समस्या यह खड़ी हो जाती है कि किसान भाइयों को यह जानकारी बहुत कम है कि कौन सी खाद कौन सा काम करती है। तो सबसे पहले खाद का शेड्यूल जानने से पहले ही खाद के बारे में जान लेते हैं, जिसमें ज़्यादा बेहतर रहेगा। यह वीडियो लंबी तो हो ही रही है, थोड़ा और लंबी हो जाए, लेकिन जब वीडियो को विस्तार से जानकारी दे रहे हैं तो विस्तार से ही होनी चाहिए। एन पी के उन्नीस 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 यह वाटर सेल्यूबल फर्टिलाइजर है जिसमें नाइट्रोजन, फास्फोरस, पोटास की मात्रा है। यह टमाटर की फसल पर प्रारंभिक अवस्था में देना चाहिए, यानी वनस्पतिक स्टेज में। और इसके अलावा किसान भाइयों एन पी के जीरो बावन चौंतीस फूल की अवस्था में देना चाहिए पुष्पन स्टेज पर। और किसान भाइयों जीरो जीरो पचास यानी एन पी के घुलनशील खाद जीरो जीरो पचास को फल की अवस्था में देना चाहिए फ्रूटिंग स्टेज पर। उन्नीस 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 सत्रह चवालीस जीरो ज़्यादातर वनस्पतिक अवस्था में ही देनी चाहिए। फसल में प्रारंभिक चरणों में दी जाने वाली घुलनशील खाद हैं जैसे जीरो बावन चौंतीस, बारह इकसठ जीरो फूल की अवस्था में देना चाहिए। कैल्शियम नाइट्रेट खाद, फसल में कैल्शियम और नाइट्रोजन की पूर्ति करने के लिए आप कैल्शियम नाइट्रेट युक्त खाद को अपना सकते हैं। यह घुलनशील खाद होती है जिसमें फसल की फल, पौधे, पत्तियों में ब्राइटनेस आ जाती है। और इसके अलावा ब्राइटनेस बढ़ाने के लिए, उपज बढ़ाने के लिए, काफ़ी ग्रीननेस बढ़ाने के लिए, डार्कनेस बढ़ाने के लिए काफ़ी ज़्यादा भूमिका निभाती है यह घुलनशील खाद calcium nitrate. Potash, white potash टमाटर की फसल पर जड़ों को मजबूत करती है और फलों को बढ़ाने में, उपज बढ़ाने के लिए काफ़ी ज़्यादा योगदान रहता है।
मैग्नीशियम सल्फेट। तो मैग्नीशियम सल्फेट आती है जिसमें मैग्नीशियम की मात्रा है 9.6% और सल्फर की मात्रा है 12%, साथ ही मैग्नीशियम ऑक्साइड की मात्रा है इसमें 16%। टमाटर के फल कैल्शियम और मैग्नीशियम की कमी के कारण क्रैकिंग की समस्या आने लगती है। यह समस्या यानी M G S O four की पूर्ति करता है। सल्फर फसल में तंदुरुस्ती प्रदान करता है और साथ ही अमोनियम सल्फेट नाइट्रोजन और सल्फर की पूर्ति करता है। किसान भाइयों, एम ओ पी यानी म्यूरेट ऑफ पोटाश घुलनशील खाद की बात कर रहे हैं। यह भी उपज बढ़ाने के लिए और चमक बढ़ाने के लिए काफ़ी ज़्यादा योगदान रहता है। किसान दोस्तों, बात करते हैं यूरिया यानी नाइट्रोजन के बारे में। तो यूरिया जो खाद आती है इसको बहुत ही सावधानी पूर्वक इस्तेमाल करना चाहिए। नाइट्रोजन की यह पूर्ति करता है यूरिया, और लेकिन यह फसल को केवल बढ़वार देता है, इसलिए केवल वनस्पतिक अवस्था में ही यूरिया का इस्तेमाल करना चाहिए। इसको आप पुष्पन स्टेज पर या फिर फ्रूटिंग स्टेज पर यूरिया का इस्तेमाल ना करें। जैव उर्वरक का भी हम इस्तेमाल करते हैं, जैसे लिक्विड ट्राइकोडर्मा, माइकोराइजा जैसे जैव उर्वरक का इस्तेमाल करते हैं। और महीने पर एक बार क्लोरपायरीफॉस को भी छोड़ते हैं 400 एम एल प्रति एकड़ की दर से ड्रिप सिंचाई के माध्यम से। बोरॉन का जो मुख्य वर्क होता है फलों की चमक को बढ़ाने के लिए, ब्राइटनेस बढ़ाने के लिए आप बोरॉन का भी स्प्रे और ड्रिप पर दे सकते हैं। इसके अलावा माइक्रो न्यूट्रिएंट फर्टिलाइजर, सूक्ष्म पोषक तत्व युक्त खाद जो हर फसल पर लगभग सभी प्रकार की फसलों पर इस्तेमाल की जाती है खाद माइक्रो न्यूट्रिएंट फर्टिलाइजर, जिसमें 4-5 माइक्रो न्यूट्रिएंट होते हैं जो फसल में उपज उत्पादन बढ़ाने के लिए काफ़ी ज़्यादा योगदान रहता है। इसके अलावा जिंक, जिंक का यह महत्व है कि यह न्यू ब्रांचेस को बढ़ाता है, न्यू ब्रांचेस को लाता है, टेलरिंग की संख्या बढ़ाता है, टहनियों को भी बढ़ाने में काफ़ी योगदान रहता है जिंक का। तो देखिए, खाद तो मार्केट में कई प्रकार की आती हैं, सबको बताने लगेंगे तो एक वीडियो इसी पर बन जाएगी लंबी चौड़ी। तो इसलिए जो tamatar ki fasal पर ज़्यादातर जो खाद इस्तेमाल होती हैं हमने मोटा मोटी उसको ले लिया है। फिर किसी आने वाले वीडियो पर ज़रूर समझा देंगे कि कौन सी खाद किस काम में आती है, उसके बारे में हम स्पेशल डीपली जानकारी दे देंगे। अभी हमने आपको मोटा मोटी जानकारी दी है। एनपीके का मतलब होता है नाइट्रोजन, फास्फोरस, पोटास। किसान भाइयों, आवश्यकता अनुसार ही फर्टिगेशन करना चाहिए। तो हम किस प्रकार करते हैं खाद शेड्यूल, फर्टिगेशन शेड्यूल। तो पौध रोपाई से 10वें दिन हम खाद देना स्टार्ट करते हैं 1 किलोग्राम यूरिया और उसी के साथ 1 किलोग्राम एनपीके उन्नीस उन्नीस घुलनशील खाद को ड्रिप सिंचाई से प्रति एकड़ की दर से आप दे सकते हैं। जब हमारी फसल पौध रोपाई से 13वें दिन की होती है तो 1 किलोग्राम यूरिया खाद, 1 किलोग्राम एनपीके उन्नीस उन्नीस घुलनशील खाद को ड्रिप सिंचाई से प्रति एकड़ की दर से दीजिए। पौध रोपाई से जैसे ही हमारी फसल 16वें दिन की होती है तो 2 किलोग्राम यूरिया, 1 किलोग्राम एनपीके सत्रह चवालीस जीरो एनपीके घुलनशील खाद को ड्रिप सिंचाई से दीजिए। और जब हमारी फसल ट्रांसप्लांट से 18वें दिन की होती है तो 2 किलोग्राम यूरिया, 1 किलोग्राम एन पी के उन्नीस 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 प्रति एकड़ की दर से ड्रिप सिंचाई से वेंचुरी के माध्यम से छोड़िए। टमाटर की फसल पौधरोपाई से जैसे ही इक्कीसवें दिन की होती है, तीन किलोग्राम यूरिया और एक किलोग्राम एन पी के बारह इकसठ जीरो ड्रिप सिंचाई से छोड़ें। जब हमारी फसल ट्रांसप्लांट से चौबीसवें दिन की होती है तो एक किलोग्राम एन पी के उन्नीस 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 और एक किलोग्राम सत्रह चवालीस जीरो इन दोनों को मिक्स करके प्रति एकड़ की दर से ड्रिप सिंचाई से छोड़ें। अब जो किसान भाई सिंपल तरीके से कर रहे हैं तो 10 से 15 15 दिनों के अंतराल पर भी आप खाद दे सकते हैं। जड़ों के 5 सेंटीमीटर दूर गड्ढा खोदकर, छोटा सा लगभग 4 से 5 सेंटीमीटर गड्ढा खोदकर इन खाद को देकर वापस गड्ढे को बंद कर दीजिए। सिंपल तरीके से यदि खेती कर रहे हैं तो, और ड्रिप पर कर रहे हैं तो वेंचुरी के माध्यम से आसानी से आप छोड़ सकते हैं खाद को। ट्रांसप्लांट से जैसे ही हमारी फसल सत्ताईसवें दिन की होती है तो एक किलोग्राम एन पी के सत्रह चवालीस जीरो मैग्नीशियम सल्फेट दो किलोग्राम प्रति एकड़ की दर से छोड़ें। पौध रोपाई से तीसवें दिन की हमारी फसल होती है टमाटर की तो एक किलोग्राम एन पी के उन्नीस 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 दो सौ पचास ग्राम ह्यूमिक एसिड ग्रेन्यूल्स खाद को प्रति एकड़ ड्रिप सिंचाई से छोड़ें। पौध रोपाई से जैसे ही हमारी फसल बत्तीसवें दिन की होती है तो 500 सौ M L liquid trichoderma culture को छोड़ना है। इसके साथ कोई भी रासायनिक खाद का प्रयोग ना करें। जब हमारी टमाटर की फसल ट्रांसप्लांट पौध रोपाई से पैंतीसवें दिन की होती है तो एक किलोग्राम एन पी के जीरो बावन चौंतीस, इसके अलावा एन पी के तेरह चालीस तेरह एक किलोग्राम इन दोनों को मिक्स करके प्रति एकड़ की दर से आप छोड़ सकते हैं। टमाटर की फसल ट्रांसप्लांट से जैसे ही अड़तीसवें दिन की होती है तो 500 सौ एम एल लिक्विड माइक्रोन्यूट्रिएंट को और उसी के साथ दो किलोग्राम एन पी के उन्नीस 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 प्रति एकड़ ड्रिप सिंचाई से छोड़ें। किसान भाइयों, जब हमारी फसल पौध रोपाई से बयालीसवें दिन की होती है दो किलोग्राम एन पी के सत्तर चवालीस जीरो दो किलोग्राम यूरिया प्रति एकड़ ड्रिप सिंचाई से छोड़ें। पौध रोपाई से जैसे ही छियालीसवें दिन की हमारी फसल होती है तो दो किलोग्राम एन पी के उन्नीस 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 और उसी के साथ कैल्शियम नाइट्रेट दो किलोग्राम प्रति एकड़ की दर से छोड़ सकते हैं। जब हमारी फसल पौध रोपाई से पचासवें दिन की होती है तो दो किलोग्राम एन पी के जीरो बावन चौंतीस घुलनशील खाद प्रति एकड़ की दर से ड्रिप सिंचाई से छोड़ें। जब हमारी फसल पचपनवें दिन की होती है ट्रांसप्लांट से तो एन पी के जीरो बावन चौंतीस दो किलोग्राम माइक्रोन्यूट्रिएंट एग्रोमेन दो सौ ग्राम फर्टिलाइजर्स प्रति एकड़ ड्रिप सिंचाई से छोड़ें। टमाटर की फसल पौध रोपाई से पैंसठवें दिन की होती है एन पी के बारह इकसठ जीरो दो किलोग्राम वाइट पोटास दो किलोग्राम प्रति एकड़ ड्रिप सिंचाई से आवश्यकता अनुसार छोड़ें। पौध रोपाई से सत्तरवें दिन एन पी के अठारह चौबीस छः दो किलोग्राम एन पी के तेरह जीरो पैंतालीस दो किलोग्राम प्रति एकड़ ड्रिप सिंचाई से छोड़ें।
tamatar ki fasal पौध रोपाई से अस्सीवें दिन की होती है तो केवल चार किलोग्राम कैल्शियम नाइट्रेट खाद प्रति एकड़ ड्रिप सिंचाई से छोड़ सकते हैं। जब हमारी फसल पौध रोपाई से नब्बे दिन की होती है तो एन पी के जीरो बावन चौंतीस तीन किलोग्राम और साथ ही एन पी के जीरो जीरो पचास तीन किलोग्राम प्रति एकड़ ड्रिप सिंचाई से आप छोड़ सकते हैं और खादों को आवश्यकता अनुसार ही आपको प्रयोग करना चाहिए। tamatar ki fasal ट्रांसप्लांट से लगभग हंड्रेड दिन की होती, सौ दिन की होती तो एन पी के तेरह जीरो पैंतालीस तीन किलोग्राम माइक्रोन्यूट्रिएंट दो किलोग्राम प्रति एकड़ ड्रिप से छोड़ें। पौध रोपाई से एक सौ बीसवें दिन अमोनियम सल्फेट तीन किलोग्राम, मैग्नीशियम सल्फेट तीन किलोग्राम प्रति एकड़ ड्रिप सिंचाई से छोड़ सकते हैं। और पौध रोपाई से जब हमारी फसल एक सौ पच्चीसवें दिन की होती है, ह्यूमिक एसिड एक किलोग्राम, बोरॉन दो सौ पचास ग्राम ड्रिप सिंचाई से छोड़ सकते हैं प्रति एकड़ की दर से। जब हमारी tamatar ki fasal पौध रोपाई से एक सौ तीसवें दिन की होती है, सल्फर नब्बे परसेंट वाली दो से तीन किलोग्राम, इसके अलावा अमोनियम सल्फेट दो किलोग्राम प्रति एकड़ की दर से छोड़िए। tamatar ki fasal पौध रोपाई से एक सौ पैंतीसवें दिन की होती है, एन पी के जीरो जीरो पचास तीन किलोग्राम केवल छोड़ें ड्रिप सिंचाई से। किसान भाइयों, जब tamatar ki fasal पौध रोपाई से लगभग एक सौ चालीसवें दिन की होती है तो एन पी के सत्रह चवालीस जीरो तीन किलोग्राम, वाइट पोटास तीन किलोग्राम प्रति एकड़ ड्रिप सिंचाई से छोड़ सकते हैं। जब हमारी फसल पौध रोपाई से एक सौ पचासवें दिन की होती है तो ट्राइकोडर्मा जैव बैक्टीरिया दो सौ पचास एम एल प्रति एकड़ की दर से आप छोड़ सकते हैं। किसान दोस्तों, जब हमारी फसल पौध रोपाई ट्रांसप्लांट से एक सौ साठवें दिन की होती है तो अमोनियम सल्फेट दो किलोग्राम, मैग्नीशियम सल्फेट तीन किलोग्राम प्रति एकड़ की दर से छोड़ सकते हैं। tamatar ki fasal ट्रांसप्लांट से एक सौ सत्तरवें दिन की होती है तो एन पी के तेरह जीरो पैंतालीस तीन किलोग्राम, माइक्रोन्यूट्रिएंट्स एक किलोग्राम ड्रिप से आप छोड़ सकते हैं। जब हमारी फसल पौध रोपाई से एक सौ अस्सीवें दिन की होती है तो एन पी के जीरो जीरो पचास तीन किलोग्राम घुलनशील खाद को प्रति एकड़ ड्रिप के माध्यम से छोड़ सकते हैं। तो हेलो सर, हम आपको एक बार और रिपीट करना चाहते हैं कि आप फर्टिगेशन, स्प्रे शेड्यूल आवश्यकता अनुसार ही स्प्रे और फर्टिगेशन करें, इससे आपको ही फ़ायदा होगा, यानी आवश्यकता अनुसार ही फर्टिगेशन करना चाहिए। आइए बात करते हैं अगले और नेक्स्ट टॉपिक के बारे में, जीवन चक्र। तो tamatar ki fasal पर यदि ठीक तरीके से आप ब्लाइट, फंगस और रोग डिजीज़ को रोकथाम करके रखते हैं तो छः से सात महीने की यह फसल है, थोड़ा सा मेंटेन पर निर्भर करती है। बात करते हैं लागत, तो ड्रिप, मल्चिंग पेपर और अन्य खर्च जोड़कर भी डेढ़ लाख से दो लाख प्रति एकड़ का खर्च आता है। बात करते हैं मुनाफा, तो लागत काट कर लगभग दो लाख रुपए आप एक एकड़ से कमा सकते हैं और नेक्स्ट ईयर आपका ड्रिप का खर्चा बच जाएगा, जो लगभग चालीस से पचास हज़ार में एक एकड़ का खर्च पड़ता है। तो ध्यान रखना है, आप दो तीन साल खेती करें तब आपको फ़ायदा समझ में आएगा, क्योंकि फर्स्ट ईयर तो आप ड्रिप का खर्चा कर रहे हैं जो काफ़ी महंगा हो जाता है, लेकिन नेक्स्ट ईयर से आपके बांस के जो टुकड़े हैं वो नेक्स्ट ईयर काम में आ जाएंगे, रस्सी काम में आ जाएगी, इसके अलावा आपको जो अनुभव है वो भी आपके नेक्स्ट ईयर और भी काम आ जाएगा। थोड़ा सा मुनाफा रेट पर निर्भर करता है, आपको इनकम और भी ज़्यादा हो सकती है, 3 लाख 4 लाख रुपए तक एक एकड़ से कमा सकते हैं, तो रेट पर भी निर्भर करता है। हम आपको मोटा मोटी बता रहे हैं रेट। इसके अलावा बात करते हैं आवश्यक महत्वपूर्ण और रोचक जानकारी, तो कृपया ध्यान से सुनिए। वीडियो को आप 100% फॉलो ना करें, अपनी फसलों पर आवश्यकता अनुसार ही रासायनिक खादों का प्रयोग करें, मिट्टी की जांच जरूर कराएं और उत्तम जल निकास की व्यवस्था, उपयुक्त उपजाऊ मिट्टी पर ही टमाटर की खेती करना चाहिए। इसके अलावा कीट फंगस रोग अटैक के अनुसार ही स्प्रे करना चाहिए और अपने विवेक अनुभव का इस्तेमाल जरूर करें और दवाई खाद अन्य प्रोडक्ट में दी गई जानकारी को ध्यानपूर्वक पढ़ें और एक्सपायरी डेट देखकर ही स्प्रे आपको करना है। किसी भी दवाई को लगातार या फिर बार-बार इस्तेमाल ना करें, नहीं तो रिजल्ट कम हो जाते हैं। टमाटर की फसल पर ब्लाइट जैसे रोगों की रोकथाम समय रहते ही आपको प्रिवेंटिव स्प्रे करके कर लेनी चाहिए। बरसात में सिलिकॉन बेस्ड चिप को मिलाकर ही स्प्रे करना चाहिए। गर्मियों पर टमाटर को पास-पास में लगाना चाहिए। वीडियो बनाने का उद्देश्य केवल कृषि से जुड़ी जानकारी शेयर करना है, ना कि किसी कंपनी का रासायनिक दवाओं का, खादों का प्रचार प्रसार करना बिल्कुल भी नहीं है। हम आपको किसी भी कंपनी के प्रोडक्ट स्प्रे करने की सलाह नहीं देते हैं। हम आपको टेक्निकल बेस से जानकारी बताई है इस वीडियो पर। आप किसी भी भरोसेमंद कंपनी का भरोसेमंद दवाइयों का स्प्रे कर सकते हैं। यदि फसल ठीक तरीके से ग्रोथ हो रही हो तो खादों की मात्रा आप कम करके भी इस्तेमाल कर सकते हैं। तो किसान भाइयों, ये थी टमाटर की फुल वीडियो, संपूर्ण जानकारी। इंस्टाग्राम पर आप हमें फॉलो कर सकते हैं, Facebook page को लाइक कर सकते हैं और आप यदि चाहते हैं फ्यूचर पर भी हमको इसी प्रकार अन्य फसलों की जानकारी विस्तार के साथ, डिटेल के साथ मिलती रहे तो आप हमारे सेकंड यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। तो मिलते हैं कुछ और इंटरेस्टिंग और ज्ञानवर्धक जानकारी के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद, नमस्कार।